स्रीकाल, हाव यू ओल दिस इस रुपिंदर और वेलकम तो माई चैनल लाइफ स्केल विद रुपिंदर कई समय से न कोई कोई लोग मुझसे पूछ रहे थे कि हम ऐसा कौन सा खाना खाएं जिससे हमारा वेट गेन हो जाएं कई बार कोई बहुत जादा कमजोर होता है मतलब लोग अपना वेट कैसे बढ़ाएं वो भी नाचुरल तरीके से और जो की हेल्दी वेट गेन हो आज इसी चीज सीरीज में मैं आपको छे ऐसे फूड बताऊंगी जिसको खा करके आप अपना वेट नाचुरली बढ़ा सकते हैं और जो की आप इजिली मैनेज भी कर सकते है हमें सबसे पहले तो ये रिखना है कि कौन से ऐसे फूड हैं जिसको आप अपने डाइट में इंकलूड करेंगे हर दिन जिससे कि आपका वेट गेन हो जाए तो सबसे पहला फूड जो आप अगर वेट गेन करना चाहते हैं तो आपको लेना चाहिए वो है बनैनाज आप सुबह जरूर लेंगे और दो केले शाम को लीजे ऐसा करने से आपका वेट बढ़ने रगेगा केला जो है ना इसके अंदर काफी अच्छी मात्रा में क्यालरीज भी होती है और काबो हाइडरेट भी बहुत अच्छी मात्रा में होता है जिसके कारण अगर आप केला रेगुल बस एक ध्यान रखना है केले को रात को मत खाये आप मौनिंग में खाये आफ्टर नूनमें ले ले सकते हैं डो एक केले आपको खाने है दूसरा इंपोर्टन फूड जो आपको वेट गिन में हेल्प करेगा वो है राइस अगर आप चपाती खाते हैं रोटी खाते हैं तो रोटी खाने से इतना weight gain नहीं होता है राइस से weight gain होता है तो आपको आपकी डाइट में rice को include करना चाहिए राइस जो होता है ना उसमें carbohydrate भी अच्छी मात्रा में होते हैं फाइबर भी होते हैं काफी साहे nutrients भी होते हैं तो यह जो है ना यूजुली आपका weight gain करने में help करते हैं आपको rice के साथ कोई भी दाल ले सकते हैं लंच में आपको एक serving rice की जरूर खानी है if you want to gain your weight third important food is potatoes जो आलू होते they are also helpful in gaining weight आलू आप कैसे ले सकते हैं आलू किसी भी फॉर्म में लीजे चाहे आप आलू के प्रांचे खाएं आलू की सबजी खाएं आलू किसी भी रूप में जिस तरीके से भी आप पसंद करते हैं आप एक दिन में 100 ग्राम आलू तक खा सकते हैं आलू म बहुत अच्छी मात्रा में starch होता है जो कि हमारे को weight gain करने में help करता है तो आप बच्चों को भी जैसे छोटे बच्चे हैं तो उनको आलू का प्राठा बना के दे सकते हैं या mashed potato उनको की चाट बना के दे सकते हैं या आप खुद खा सकते हैं जैसे मर्जी potatoes जैसे भी आपक सकते हैं वो भी आपका weight gain करने में काफी help करेगा fourth important food is जो चना होता है चिकपी हो गया राजमा हो गया बीन्स हो गया पीज हो गया ये भी एक अच्छा source of protein है जो भी लोग weight gain करना चाहते हैं उनको protein की भी उतनी जरूरत है जितने carbohydrate की protein जो है आपकी muscle build करने में help करता है तो अ अगर आप protein लेंगे balance form में एक कटोरी रोज कभी चैना बनाया कभी राजमा पीज या कोई भी तरीकी की जो आपको पसंद है ये आप लेते हैं तो इससे आपका weight अच्छे से positive तरीके से gain होगा इससे आपको muscle mass भी आपका बढ़ेगा और आपका weight gain naturally होगा another very important is paneer या फिर whole milk जो paneer and whole milk है ये भी हमारे diet के लिए बहुत जरूरी है क्योंकि इसमें high quantity of protein होता है और high fat है क्योंकि आप full whole milk बोल रहे हैं आपको fat milk आता है वो लेना आपको toned milk नहीं लेना है अगर आप toned milk लेते हैं तो आपको weight gain करना है तो आपको full fat milk लीजिए ऐसा करने से आपको weight gain में help होगी और ये natural तरीके से आपका weight gain में help करते हैं क्योंकि ये rich in protein है fat इसमें अच्छा fat होता है तो it will help you in increasing your weight साथी साथ आपना tofu ले सकते हैं जो भी लोगों को weight gain करना है उनके लिए tofu भी बहुत अच्छा रहता है tofu और soya product ये दोनों चीज़े अगर आप daily diet में अपनी include करेंगे tofu और soya product तो it will also help in increasing your weight और ये आपका balance weight बढ़ाएगा जिससे की आपको कोई दिक्कत भी नहीं आगी ये जो 6 की 6 चीज़े मैंने बताई हैं ये अगर आप continuous एक महीने तक लेंगे तो आपका weight naturally gain करेगा आपको खुद भी अच्छा feel होगा कि अब आप skinny नहीं है क्योंकि potatoes are rich in starch दूद से बनीवी चीज़े लेंगे अच्छा अगर आप दूद नहीं लेते करें को दूद का taste नहीं पसंद होता तो आप दहीं भी ले सकते हैं दहीं की बनीवी लसी ले सकते हैं वो भी आपको उतना ही benefit कर तो you can take curd in place of milk also एक कटोरी भर के दहीं जरूर आपको लेनी है with lunch ले लीजिए या सुबह आप एक ग्लास बड़ा लसी का बना के पी सकते हैं जो थिक curd होती है उसकी लसी बहुत अच्छी बनती है तो वह भी लेने से आपका weight gain होगा तो try to take all these foods for continuously one month अगर आप एक महीने तक इसे continuously लेंगे तो आपका weight naturally तोर पर बढ़ जाएगा I hope you all like my videos for more video do like and subscribe thank you for watching kids say bye bye subscribe please subscribe please bye